Hello friends, welcome back to my channel. हाजिर हूँ एक नई लव स्टोरी लेकर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कहानी की शुरुआत में हमें टेंशन को दिखाया जाता है, जो अपनी कहानी बता रही होती है। वो बोलती है, जिस पर्सन पर मुझे इतने सालों से क्रश था, उसे किसी और पर क्रश है, और जिस लड़की पर उसे क्रश है वो और कोई नहीं बल्कि मेरी ही बेस्ट फ्रेंड है। और मजे की बात तो ये है कि उसको भी आगे किसी और पर क्रश है, और इसी वजह से उसने इसको रिजेक्ट कर दिया है और अब मुझे दोबारा से चांस मिला है और उसको परस्यू करने में उसने मेरी हेल्प भी ली थी। मुझे तुम्हारी फ्रेंड पर क्रश है और अब मैंने भी उसकी हेल्प करना स्टार्ट कर दी है, लेकिन अंदर ही अंदर मैंने उसकी हेल्प नहीं की, बल्कि खुद ही मेरी दोस्त ने उसे मना कर दिया और अब मुझे नया चांस दोबारा मिल गया है और अब उसका दिल टूटा हुआ है और मैं इसी को अच्छे से यूज करूंगी क्योंकि मेरी फ्रेंड की तो कैप्टन के साथ शादी हो गई है। और उसके बाद वो अपनी एक फ्रेंड युहान के पास आती है जो इंडिपेंडेंट फैशन डिजाइनर है। वो अपने फ्रेंड को इसी चांस के बारे में बता रही होती है। युहान का तो अब दिल टूटा हुआ है, इसलिए अब मैं इस चांस को अच्छे से यूज करूंगी। वो खुश हो जाती है, लेकिन उससे पूछती है, क्या तुम्हें उसकी पहले वाली क्रश से कोई प्रॉब्लम नहीं है? टेंशन बोलती है, नहीं है, क्योंकि उसी की वजह से तो मुझे ये चांस मिला है। उसे अच्छे से पता था मेरा उस पर क्रश है, इसीलिए तो उसने उसे रिजेक्ट कर दिया था। उसकी फ्रेंड उसके लिए बहुत ज्यादा खुश हो रही होती है। उसने जो केक बोला होता है उसकी फ्रेंड वो केक भी लेकर आई होती है। उस केक को देखकर बोलती है, चलो इस केक को जाकर टेंग्यू को देते हैं। बेचारे का दिल तो पहले से ही टूटा हुआ है। नेक्स्ट सीन में हमें टेंग्यू को दिखाया जाता है। अपनी कंपनी में आ रहा होता है, उसी समय पर वो फोन पर किसी से बात कर रहा था क्योंकि उसकी कंपनी में फिलहाल एक इशू चल रहा था और उसी टॉपिक पर उनके बीच में बात हो रही होती है। जैसे ही ये अपने ऑफिस के अंदर आता है तो उसका असिस्टेंट उसके पास आ जाता है तो उसे एक और बैड न्यूज दे देता है। टेंग्यू जैसे ही उसे अपने ऑफिस से बाहर भेजता है तो वहाँ पर टेंशन आ जाती है। उसके लिए वही केक लेकर आई थी। वो उसे उस केक को देने लग जाती है। मैंने मीडिया में तुम्हारे बारे में काफी ज्यादा बातें सुनी, इसलिए मैं तुम्हारे लिए केक लेकर आई हूँ। वो बोलता है, ये केक तुम अपने पास ही रखो, मुझे नहीं चाहिए, तुम ही इसे खा लेना। लेकिन टेंशन उसे केक दे देती है। दिल टूटना इतनी बड़ी बात भी नहीं होती और काफी देर तक वहीं पर खड़ी रहती है। तो टेंग्यू बोलने लग जाता है, तुम्हारे पास कोई काम धंधा नहीं है क्या, यहीं पर खड़ी हो, उसे जाने का नाम ही नहीं ले रही हो। ये सुनकर वो वहाँ से जाने लगती है। फ्लैशबैक में हमें सिक्स मंथ पहले का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि वो अपने दोस्त की हेल्प करने के लिए तैयार हो गई थी। इवन खुद उसके बारे में इसके पास बात करने के लिए आया करती थी। वो उसे बोलती थी, अगर तुम मेरी फ्रेंड को पसंद करते हो तो मैं तुम्हारी उसे मनाने में हेल्प करूंगी। तब से लेकर आज तक थर्टीन हंड्रेड फिफ्टीन डेज गुजर चुके हैं और उसे आज तक ये फील नहीं हुआ कि मैं उसे कितना ज्यादा प्यार करती हूँ। और सोच रही होती है कि मैं तुम्हारे लिए क्या करूँ कि जो तुम्हें मेरा प्यार फील हो जाए। अभी ये उसके ऑफिस से आ रही होती है तो उसे योहान की कॉल आ जाती है, उसे बताती है वो तो बिल्कुल भी अच्छे से बात नहीं कर रहा है। केक तो ले लिया पर उसका मुंह काफी अजीब बना हुआ था। मेरी तो सारी प्लानिंग ही बर्बाद हो गई है। कि दोस्त पूछती है आखिर तुम उसे कैसे बताओगी कि तुम उसे पसंद करती हो। अपनी दोस्त की बातें सुनने के बाद उसका दिल इतना ज्यादा उदास नहीं रहता, बड़ी खुश हो जाती है और अपने काम पर आकर दोबारा से लग जाती है। सीन में ये लिफ्ट में आता है तो ये मैडम भी लिफ्ट में ही होती है। टांगशन बोलती है देखो ये कैसा इत्तेफाक है, और वो उसके क्लोज आकर उसे स्मेल करने की कोशिश कर रही होती है। टैंग्यू को पता होता है कि ये ऐसा कर रही है, इवन उसके साथ वो बंदा पीछे से उसे घूर रहा होता है, लेकिन दोनों उसे नहीं रोकते। ही वो स्मेल कर लेती है। तो टैंग्यू पूछता है ये तुम क्या कर रही थी? वो बोलती है मैं ये स्मेल करने की कोशिश कर रही थी, कहीं तुम्हारी बॉडी से किसी और लड़की की तो स्मेल नहीं आ रही है। बोलता है अच्छा तो तुम्हें क्या पता चला? टेंशन बोलती है अभी तुम्हारी लाइफ में फिलहाल कोई लड़की नहीं है, इवन तुम्हारा तो दिल भी टूटा हुआ है और मुझे पहले से ही पता था कि वो रूमर्स फेक हैं। लेकिन वो उसकी कोई भी बातों का जवाब नहीं देता और वहाँ से जाने लगता है। असिस्टेंट भी उसकी बातों पर हंसता हुआ पीछे से आ रहा होता है। बाकी में आने के बाद उसे पता चलता है वो अकेले ही जा रहा है, असिस्टेंट उसके साथ नहीं जा रहा और ड्राइव करने वाला कोई भी नहीं है, इसलिए वो बोल देती है कि मेरी कार यहाँ पर नहीं है तो अब मैं घर कैसे जाऊँ? क्या मैं तुम्हारे साथ जा सकती हूँ? कुछ देर के लिए मैं तुम्हारी ड्राइवर बन जाती हूँ, तो मैं तुम्हारे घर छोड़ दूंगी। लेकिन असिस्टेंट बोलता है मैं कार ड्राइव कर लेता हूँ, इसलिए रास्ते में मैं आपको छोड़ दूंगा और बॉस को भी छोड़ दूंगा। वो बोलती है तुम्हें तो कभी-कभी ही छुट्टी मिलती है, तुम्हें जाकर छुट्टी एंजॉय करनी चाहिए, मैं कार ड्राइव कर लूंगी। क्यों भी समझ जाता है ये लड़की उसके साथ अकेले चलना चाहती है, ये बोल देता है चलो ठीक है तुम मेरे साथ चलो। जैसे ही वो कार में आती है वो देखती है ना ही ब्रेक तक उसका पैर पहुंच रहा है और ना ही वो सीट को आगे कर पा रही होती है। और टेंग्यू को देखकर सोचने लग जाती है इसकी टांगे कितनी लंबी हैं और मेरे पैर कितने ज्यादा छोटे हैं। टेंग्यू को ही उसकी हेल्प करनी पड़ती है, वो उसकी सीट को आगे करने लग जाता है, पर इस दौरान ये दोनों काफी ज्यादा करीब होते हैं। टेंग्यू से पूछता है तुम इतनी ज्यादा नर्वस क्यों हो रही हो? टेंशन बोलती है मैं तो नहीं हो रही। टेंग्यू पूछता है तुम्हें ड्राइविंग आती तो है ना, मरवा तो नहीं दोगी? टेंशन बोलती है तुम घबराओ मत, मैं बहुत ही अच्छी ड्राइविंग करती हूँ। जिसके बाद वो ऐसे तैसे कार को पार्किंग एरिया से बाहर निकाल लेती है, लेकिन बाहर आने के बाद वो कार अच्छे से ड्राइव कर रही थी। सीन कट होता है। नेक्स्ट डे वो ऑफिस में अपने काम में बिजी होती है।
और टेंग्यू उसे अपने ऑफिस से देख रहा होता है। एक्चुअली में टेंग्यू भी शिन को पसंद करता था। जब वो उसके ऑफिस में आती है तो उसे पता चलता है कि वो किसी इंटरव्यू में है। वो भी उसके पीछे पीछे चली जाती है। कलीग्स ऐसा देखकर सोचने लग जाती है, हो सकता है ये बॉस को पसंद करती है। बातें करने लग जाती है, ये बहुत ही गलत बात है, इसे अपने बॉस को इस तरीके से पसंद नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट सीन में यू को दिखाया जाता है जो अपना इंटरव्यू दे रहा होता है। तभी वहाँ पर शिन भी आ जाती है। असिस्टेंट उसे देखकर बोलता है तुम यहाँ पर, लेकिन वो तो उसे भी अपने साथ बाहर ले आती है। बोलती है मुझे उनकी पिक लेने दो। असिस्टेंट बोलता है पिक खींचना अलाउ नहीं है, तो आप क्यों ले रही हो? शिन बोलती है मुझे यू को उसके ग्लासेस जैसी किट देनी है क्योंकि ये इसमें काफी ज्यादा क्यूट लगता है। इसके बाद वो उसकी वीडियो और पिक्स लेने लग जाती है और यू इन दोनों को साथ में देख लेता है और अंदर ही अंदर jealous हो रहा होता है। इंटरव्यू वालों को वहाँ से भेजने के बाद यू असिस्टेंट को अंदर बुला लेता है। उसी तरफ शिन जिम में आती है और अपनी पिक ऑनलाइन पोस्ट कर देती है और उसमें जिम से रिलेटेड बातें लिखने लग जाती है कि वहाँ पर यू आ जाए। यू भी उसकी पोस्ट को देख लेता है। इधर इसको वॉक करते हुए काफी टाइम हो गया था। काफी देर ऐसा करने के बाद वो बोलती है बस अब मैं दो मिनट वॉक और करूंगी और फिर यहाँ से चली जाऊंगी। इसी बात के बारे में सोच रही होती है तभी वहाँ पर यू आ जाता है। वो उसे देखकर डर जाती है। वो गिरने वाली होती है लेकिन तभी वो उसे पकड़ लेता है। उसे बोलता है तुम इतनी ज्यादा जल्दी अपना बैलेंस खो देती हो। वो बोलती है तुम भी तो एकदम से आ गए थे ना, अचानक से तुम्हें देखकर मैं डर गई थी। यू बोलता है एक घंटे में बस तुमने इतना ही वो किया, मुझे लगा तुम बस चल ही रही थी और तुमने कुछ भी नहीं किया है। फिर उससे बात करने की कोशिश करती है ऐसा नहीं है, लेकिन वो वहाँ से चला जाता है। भी उसके पीछे भागी चली आती है। यू बोलता है तुम मुझे फॉलो क्यों कर रही हो? शिन बोलती है मैं बस तुमसे ऐसे फालतू की बातें करना चाहती हूँ। तो यू भी उसे कुछ नहीं बोलता। लेकिन शिन तो उसे नोवेल के बारे में पूछने लग जाती है, मुझे किस तरीके की नोवेल लिखनी चाहिए और अगर मेरा नोवेल पास हो जाएगा तो क्या तुम मेरे प्रोड्यूसर बनोगे? वो हाँ बोल देता है। अगर तुम्हारा नोवेल सिलेक्ट हो गया तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है, पर पहले मुझे तुम्हारी स्टोरी अच्छी लगनी चाहिए, इसलिए तुम स्टोरी पर फोकस करो। वो बोलती है चिंता मत करो, मेरी नोवेल बहुत ही अच्छी होगी और उसे अपनी बातों में उलझाने लग जाती है। जब तुम मेरी दोस्त को पसंद करते थे तो मैंने तुम्हारी बहुत ज्यादा हेल्प की थी, यहाँ तो तुम मेरे प्रोड्यूसर बनने के लिए भी तैयार नहीं हो। वो बोलता है ठीक है मैं तुम्हारा प्रोड्यूसर बन जाऊंगा, पर मुझे स्टोरी अच्छी चाहिए। तो तुम्हें कोई और प्रोड्यूसर नहीं चलेगा क्या? मैं तुम्हें कोई और दे देता हूँ। वो बोलती है कोई और नहीं, मुझे तो बस तुम ही चाहिए। इसके बाद वो उसकी तरफ देखने लग जाता है। पास में दिखाया जाता है जब शिन कहीं पर भी जॉब नहीं करती थी, उसे स्क्रीन राइटर की जॉब करनी थी।
उससे पहले वो साइन सीख रही होती है और दिल में सोचती है, एक दिन मैं यू के बिल्कुल साथ में खड़ी होंगी। स्किन राइटर, और वो दिन कितना ज्यादा अच्छा होगा ना। और फिर उसकी पिक को पकड़कर सेम मैचिंग का आउटफिट निकाल रही होती है। बोलती है हम दोनों बिल्कुल एक दूसरे के लिए बने हैं। प्रेजेंट में दिखाया जाता है जब वो बोलती है कि मुझे बस तुम चाहिए, तो वो पूछता है तुम्हें बस मैं ही क्यों चाहिए। शिन बात को बदलते हुए बोल देती है क्योंकि तुम बहुत ही अच्छी मूवी प्रोड्यूस करते हो, तुम्हारी कोई भी मूवी फ्लॉप नहीं होती, इसलिए मैं तुमसे काम करवाना चाहती हूँ। तभी मैं तुम्हारे क्लोज हूँ ना, तो तुम मेरी बात तो मान ही सकते हो। लेकिन यू से बोलता तुम्हें मेरी इतनी ज्यादा तारीफें करने की जरूरत नहीं है, तुम्हें प्रोड्यूसर चाहिए ना, मैं तुम्हें बेस्ट से बेस्ट प्रोड्यूसर ला कर दे दूंगा। शेन बोलती है अगर तुम्हें करना है तो कर देना, पर मैं तो तुम्हें यही कहूंगी जो भी बातें हमने की है तुम उन्हें भूल जाओ, क्योंकि मुझे ना ही कोई प्रोड्यूसर चाहिए और ना ही मैं अपनी नोवेल किसी प्रोड्यूसर के साथ शेयर करने वाली हूँ, तो इसलिए तुम मेरी कही हुई सारी बातों को भूल जाओ। नेक्स्ट सीन में वो अपनी फ्रेंड के पास आती है और वो उसे हक कर कर बोलती है मुझे बहुत तेज भूख लगी है। उसने पहले से जो खाना बनाया होता है तो वही खाना वो शिन को भी दे देती है। उसे पूछती है क्या हुआ, तो वो उसे सारी बातें बता देती है, उसने तो मुझे रिजेक्ट कर दिया। वो बोलती है अच्छा ऐसी बात है, पर तुम्हें कोई और प्रोड्यूसर भी मिल जाएगा ना, तुम उसकी जान छोड़ क्यों नहीं देती हो? अगर वो तुम्हें एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है तो तुम्हें भी उससे दूर हो जाना चाहिए। शेन बोलती है भला मैं उससे दूर कैसे हो जाऊं, वो मेरा पहला प्यार है। शेन बोलती है मुझे यकीन नहीं हो रहा किसी को अपने पहले प्यार से इतना ज्यादा प्यार हो सकता है। शेन बोलती है रहने भी दो, तुम्हें नहीं मालूम, जब तुम्हें किसी से फर्स्ट साइड लव होगा तब तुम्हें समझ में आएगा। कोई भी अपने फर्स्ट लव से मूव ऑन करना ही नहीं चाहता है। चार साल पहले जब मैंने उसे देखा था तो मैं तो उसे देखती ही रह गई थी। वहाँ पर मैं किसी काम से गई थी, लेकिन जब मैंने इसे देखा तो मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं इसी कंपनी में काम करूंगी, मैं इसे हमेशा अपनी नजरों के सामने रखूंगी। सारी बातें सुनने के बाद उसकी फ्रेंड बोलती है मुझे लगता है तुम्हें अपने दिल की बात उसे बता देनी चाहिए। शिन बोलती है अगर मैंने उसको अपने दिल की बात बताई तो हो सकता है ये चांस भी मेरे हाथ से चला जाए, साथ में मेरी नौकरी भी चली जाए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि वो मुझे रिजेक्ट कर देगा, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा एरोगेंट और रूड किस्म का बंदा है। नेक्स्ट डे यू अपनी कंपनी में काम कर रहा होता है। वो यहाँ पर सभी के नोबल के प्रपोजल को देख रहा होता है, सोच रहा होता है कोई ना कोई अच्छा नोबल तो उसे मिल ही जाएगा, आगे उसकी मूवी में काम आएगा। लेकिन कोई भी प्रपोजल उसे पसंद नहीं आता। किशन जब उसे अपना प्रपोजल दिखाने के लिए आती है तो वो उसे साफ रिजेक्ट कर देता है। बोलती है मुझे इतना तो राइट है ना कि मैं अपने प्रपोजल के बारे में बता सकूं। बोलता है ठीक है चलो मैं तुम्हें बताने का मौका देता हूँ, तुम्हारे पास बस पाँच मिनट है। बोलती है पाँच मिनट में मैं बिल्कुल भी नहीं बता पाऊंगी।
मुझे थोड़ा ज्यादा टाइम चाहिए। लेकिन वो उसे और टाइम नहीं देता। बोलती है ठीक है मुझे कुछ पेंसिल तो दे दो ताकि मैं तुम्हें ड्रॉ कर कर दिखा दूं। बोलता है ड्राइंग करने की क्या जरूरत है। बोलती है मुझे लगता है शायद मैं तुम्हें बता नहीं सकती, इसलिए मुझे ड्रॉ करना है। उसके बाद वो उसे अपने पास से एक डायरी देता है और ये भी ड्रॉ करने के लिए बैठ जाती है। तभी वो उसे मार्कर देने आता है और उसकी ड्राइंग को देखकर बोलता है ये तो बहुत ही ज्यादा बोरिंग है। दूसरी तरफ असिस्टेंट को दिखाया जाता है जो छुप कर उनकी बातें सुन रहा होता है। तभी पीछे से हाउ आ जाता है और उसे ऐसे देखकर डरा देता है। हाउ पूछता है आखिरकार ये सब क्या चल रहा है। वो बताता है शिन अपना प्रपोजल मिस्टर यू को बताने के लिए गई है, अभी तक वो बाहर नहीं आई है। सुनकर वो बोलता है उसने तो उसे काफी बार रिजेक्ट किया है ना, फिर उसने हार नहीं मानी, अभी बिल्कुल ऐसी ही लड़की चाहिए। इधर शिन ने सब कुछ ड्रॉ कर लिया था और वो यू को एक्सप्लेन करने लग जाती है। अपनी स्टोरी सुनाने के बाद वो उससे ऐसा सवाल करती है जिसके बाद उसकी बोलती बंद हो जाती है। उसका सवाल होता है अगर आप किसी को लाइक करते हो और अगर उसकी एक अननोन साइड है इसके बारे में आपको नहीं पता, तो पता चलने के बाद भी क्या आप उसको पसंद करते रहोगे? क्वेश्चन सुनकर यू तो चुप ही हो जाता है। शिन बोलती है यही तो मेरी स्टोरी है। भी सोचने लग जाएंगे आखिरकार इसमें क्या होगा और लोगों का इसमें इंटरेस्ट भी क्रिएट हो जाएगा। बात यू को काफी ज्यादा पसंद आती है। शिन गलती से अपने फेस पर मार्कर लगा लेती है। ये देखकर यू बोलता है तुम्हें ड्राइंग करनी तो आती नहीं है और ऊपर से बच्चों की तरह अपने फेस पर मार्कर भी चला लिया है। और उसका मार्कर साफ करने लग जाता है और इस चक्कर में दोनों एक दूसरे के काफी क्लोज आ जाते हैं। ये देखकर शिन तो साइड ही हो जाती है। नेक्स्ट डे शिन मस्त तैयार होकर ऑफिस में पहुंच जाती है। यहाँ पर सभी एम्प्लॉयज उसे देखती रह जाती हैं और वो एम्प्लॉय बोलती है अगर आप कहो तो मैं यू को कॉल कर देती हूँ। वो बोलती है कोई जरूरत नहीं है, मैं यहाँ पर उसका वेट कर लूंगी। इतने में यू अपने असिस्टेंट के साथ आ जाता है और दोनों की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं शिन को देखकर। उसे पूछता है तुम यहाँ पर क्यों आई हो? शिन बोलती है मैं तुमसे बात करने के लिए आई हूँ। वो बोलता है ठीक है तो मेरे ऑफिस में आ जाओ। उसके बाद वो असिस्टेंट को वहाँ से भेज देता है। असिस्टेंट ने चश्मा पहना था। शिन पूछती है तुमने ये चश्मा क्यों पहना है? वो बोलता है मेरी आंखों में इन्फेक्शन हो गया था वजह से मैंने चश्मा लगा रखा है, अब से मैं हर रोज चश्मा लगा कर आऊंगा। सुनकर शिन सीधा ऑफिस में आ जाती है और यू उससे पूछने लग जाता है मेरा इंतजार क्यों कर रही थी? शिन उसे बोलती है तुमने मेरे कॉन्ट्रैक्ट को रिन्यू क्यों किया? काम की वजह से, मेरे नोबल की वजह से, फिर मेरी वजह से। ये सुनकर वो बोलता है सारी चीजें सेम ही तो हैं। ये बातें सुनकर शिन बोलती है तुम्हें याद है ना मिनसू और कैप्टन लो की शादी हो चुकी है, अब तुम्हारा कोई भी चांस नहीं है। ये सुनकर वो कहने लग जाता है तुम ये बात बताने के लिए मुझे यहाँ लाई हो? वो बोलती है नहीं ऐसी बात नहीं है। वो आगे कुछ कहने वाली होती है, इससे पहले ही वो बोल देता है तुम मुझे पसंद करती हो ना? वो बोलती है गेस करो। वो बोलता हाँ मुझे मालूम है तुम करती हो, पर कब से करती हो?
वो बताती है, मैं तुम्हें बहुत ही लंबे टाइम से पसंद करती हूँ, तो क्या मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड बन सकती हूँ? और दूर जाकर अपना ड्रेस दिखाने लग जाती है, मैं प्यारी लग रही हूँ ना? वो बोलता है, हाँ प्यारी लग रही हो, इसलिए वो पास आकर बोलती है, इसका मतलब मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड बन सकती हूँ, तुम्हें तो प्यारी लड़कियाँ पसंद होगी ना? वो बोलता है, अगर मुझे प्यारी लड़कियाँ पसंद होती तो मेरे पास ट्रक भरकर लड़कियाँ होती। वो बोलती है, अब तुम मुझसे ये मत पूछ लेना कि मैं तुम्हें पसंद क्यों करती हूँ, तुम हैंडसम हो, रिच हो और इंटेलिजेंट हो। ऐसे ही उसकी बहुत सारी बातें बताने लग जाती है। ये सब सुनकर उसका दिमाग खराब हो जाता है, मेरे पैसों की वजह से ये मुझे पसंद करती है। जैसे ही शिन फिर से गर्लफ्रेंड बनने का पूछती है तो वो बोल देता है, हम दोनों एक दूसरे के लिए सूटेबल नहीं हैं। ये सुनकर वो तो रोने लग जाती है और बोलती है, अगर तुम मुझे रिजेक्ट करना चाहते थे तो साफ बोल कर कर सकते थे ना, ये बात कहने की क्या जरूरत थी कि मैं तुम्हारे लिए सूटेबल नहीं हूँ। के बाद वो वहाँ से जाने लगती है, लेकिन रास्ते में असिस्टेंट के साथ उसकी टक्कर हो जाती है। काफी ज्यादा दुखी होती है और बोल रही होती है, भला मैं तुम्हें इतने सालों से लाइक करती हूँ और तुमने मुझे रिजेक्ट ही कर दिया। लेकिन वो वापस से मुड़कर यू के पास आ जाती है और बोलती है, पहले मुझे अपने घर पर बुलाते हो और अपनी कैट की वजह से मुझसे मेरी हेल्प लेते हो अपनी फ्रेंड को मनाने में। सोचो ये सब मेरे लिए कितना ज्यादा मुश्किल होगा। मैंने तुम्हारे लिए सारी चीजें की और तुमने तो एक सेकंड में ही मुझे कंपनी की किसी मीटिंग की तरह रिजेक्ट कर दिया। ये बातें सुनाने के बाद वो यू के क्लोज आ जाती है और फोर्सफुली उसे किस करने लग जाती है। यू उसे दूर होने का ट्राई कर रहा होता है, लेकिन वो यू को इतने अच्छे से पकड़ लेती है कि वो उससे दूर ही नहीं जा पाता। और किस करने के बाद वो उसे बोलती है, अब मैं तुम्हें याद रहूंगी। ये सब असिस्टेंट ने भी देख लिया होता है और जब वो वहाँ से जा रही होती है तो असिस्टेंट के पास दोबारा से रुकती है, तुम पर ये ग्लासेस सूट कर रही हैं। वो उसे ऐसा कहकर यहाँ से चली जाती है। असिस्टेंट को यू के पास आना था क्योंकि उसे उसको फाइल दिखानी थी, लेकिन बोलता है मैं किसी और टाइम पर आ जाऊंगा। लेकिन यू बोलता है कोई बात नहीं, तुम अंदर आ जाओ। जब वो फाइल्स पर साइन कर रहा होता है तो असिस्टेंट बोलता है ये फाइल इतनी भी ज्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। बोलता है जल्दी से शिन को कॉल करो। तो असिस्टेंट जल्दी से शिन को कॉल कर देता है। शिन उसे बोलती है चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं अपने साथ कुछ भी नहीं करूंगी। मैंने अभी तक बहुत से लड़कों को डेट किया है, लेकिन ये भी बिल्कुल वैसा ही है, इसलिए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। असिस्टेंट उसकी ऐसी बातें सुन लेता है, लेकिन वो तो फोन कट कर देती है। ये पूछता है उसने क्या कहा। असिस्टेंट उसे कुछ भी नहीं बताता और बोलता है वो घर पहुंच गई है। लेकिन जब वो दोबारा पूछता है तो असिस्टेंट बता देता है कि उसने क्या क्या बोला है। इसके बाद वो ऑफिस से आने के बाद उसको मैसेज करता, तो इसका मैसेज देखती तो है लेकिन कोई रिप्लाई नहीं करती और सोच रही होती है मैं कोई सामान हूँ क्या जिसको यूज किया और फेंक दिया। ये काम करते हुए यहाँ पर सो जाती है और वो इसके मैसेज का वेट कर रहा होता है।
और इसी की बातों को याद कर रहा होता है। नेक्स्ट डे शिन एक लेडी के पास आती है और उसे अपना नोबल दिखाती है। वो लेडी यानी कि प्रोड्यूसर उसके नोबल की बहुत ही ज्यादा तारीफ कर रही होती है और वो उससे उसकी लास्ट कंपनी के बारे में पूछती है तो वो बताती है मैं उस कंपनी से रिजाइन देने वाली हूँ। के बाद ये यू से रिजाइन की बात करने के लिए पहुंच जाती है। यू से बोलता है आखिरकार तुम हमारे प्रोजेक्ट को क्यों छोड़ रही हो, तुम्हें इस प्रोजेक्ट को नहीं छोड़ना चाहिए। वो बोलती है यहाँ पर अब किसी को भी मेरी जरूरत नहीं है, जो मेरा काम था वो मैंने लोगों को समझा दिया है, वो सभी लोग सारी चीजों को हैंडल कर लेंगे, कंपनी को मेरी कोई जरूरत नहीं। यू उसे टोंट मारते हुए बोलता है यहाँ से जॉब छोड़ने के बाद तुम लू से मिलने के लिए जाओगी ना। शिन बोलती है इससे तुम्हें क्या मतलब, मेरी जो मर्जी मैं वही करूंगी। यू उसे काफी ज्यादा मनाने का ट्राई करता है ताकि वो किसी ना किसी तरीके से उसकी बात मान जाए और वो उसी कंपनी में रह जाए, उसके प्रोजेक्ट पर काम करे। लेकिन शिन ने अपना मन बना लिया होता है कि वो इस कंपनी से अब रिजाइन दे कर ही रहेगी और वो उसे रिजाइन का बोलकर वहाँ से जाने लगती है। लेकिन जब वो असिस्टेंट को देखती है तो उसे बोलती है तुम इन ग्लासेस में काफी ज्यादा हैंडसम लग रहे हो, बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। लेकिन बाहर आने के बाद वो बहुत ज्यादा रिग्रेट फील कर रही होती है, क्या सच में मैं इस कंपनी को छोड़कर जा रही हूँ। लेकिन फिर भी वो ऐसे तैसे अपने मन को समझा ही लेती है। नेक्स्ट डे आकर वो रेजिग्नेशन लेटर पकड़ा देती है और यू से बात करने के बाद वहाँ से जाने लगती है। लेकिन यू उसे जाने नहीं देता, उसके हाथों को पकड़ लेता, बोलता है तुम ऐसे कैसे जा सकती हो, मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा, तुम्हारे लिए यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट हैं और तुमने जो मेरे साथ किया है मुझे तो उसका रिटर्न भी करना है ना। ये कहकर वो उसे रोकना चाह रहा होता है, लेकिन वो उसे अपना हाथ छुड़वा कर जाने लगती है। लेकिन वो उसे दोबारा से पकड़ लेता है और उसे अपने क्लोज करता है। उसने उसे काफी ज्यादा टाइट पकड़ा हुआ होता है। वो बोलती है मेरे हाथों में बहुत ही ज्यादा दर्द हो रहा है। ये सुनकर वो उसके हाथों को छोड़ देता है, लेकिन इस जिद को नहीं छोड़ रहा होता है कि तुम यहाँ से नहीं जाने वाली। शिन बोलती है तुमने मुझे रिजेक्ट कर दिया है इसलिए मुझे इस कंपनी में नहीं रहना है। तुम्हें ऑकवर्ड फील नहीं होता होगा, लेकिन मुझे तो बहुत ज्यादा बुरा लगता है, अब मैं यहाँ पर काम करने नहीं आना चाहती हूँ। वो बोलता है क्या मैं अब तुम्हें इतना बुरा लगने लग गया हूँ? वो बोलती है हाँ, पहले तो मुझे पसंद थे लेकिन अब नहीं, और अब मैंने रेजिग्नेशन दे दिया है इसलिए गुड बाय कर कर जाने लगती है। लेकिन वो उसे दोबारा से पकड़ लेता है और वो उसे जाने नहीं देता। तुम पहले तो मुझे लाइक करती थी ना, तो अब? वो बोलती है वो तो पहले की बात थी ना। वो पूछता है तो पहले तुम मुझे पसंद क्यों करती थी? वो दोबारा से सेम बात बोल देती है तुम हैंडसम हो, रिच हो और बहुत ही ज्यादा इंटेलिजेंट हो, इसलिए शायद मैं तुम्हें पसंद करती थी। तुम्हें तो बहुत से लोग पसंद करते हैं, तो मैं भी उन्हीं में से हूँ। एक्चुअली मैं यू उसके मुंह से कुछ और सुनना चाहता था, इसलिए उसे बोलता है क्या तुम इन्हीं वजह से मुझे लाइक करती हो? शिन बोलती हाँ, और क्या वजह हो सकती है। जिसके बाद वो उसे यहाँ से जाने की परमिशन दे देता है। सीन में वो अपने ऑफिस में बैठा होता है।
तभी वहाँ पर सफाई करने वाली आती है, बास्केट को भी साफ करने वाली होती है, लेकिन उससे पहले यू उसे रोक देता है। इस वजह से वो डर जाती है। हाउ यहाँ पर आ जाता है और मेड से पूछता है क्या हुआ। फिर बताती है मैं तो बस डस्टबिन को क्लीन कर रही थी, लेकिन बॉस ने अचानक से मुझे मना कर दिया। हाउ बोलता है आप आगे जाकर काम करे, मैं यहाँ पर देख लेता हूँ। के बाद वो देखता है डस्टबिन में रेजिग्नेशन लेटर पड़ा है। वो रेजिग्नेशन लेटर देखने ही वाला था, लेकिन यू बोलता है मैंने कहा ना उसे हाथ मत लगाओ। ये सुनकर वो भी रुक जाता है और बोलता है पूरा रूम साफ है, अब लगता है भाई का दिल भी साफ होने वाला है। और इसी तरह की बातें कर कर वो यहाँ से चला जाता है। यू का दिल तो पूरी तरीके से टूट चुका होता है और वो ऑफिस में मुंह सुझाकर बैठा होता है और हाउ यहाँ पर आ जाता है उससे बात करने और उसे समझाने का ट्राई कर रहा होता है, तुम मान जाओ इस बात को कि तुम सच में शिन को पसंद करते हो, उसी की वजह से तुम्हारी ये हालत हो गई है। लेकिन यू इस बात को मानने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं था। वो बोलता है भाई तो मैं तुम्हारी सेटिंग किसी और के साथ करवा देता हूँ, लेकिन यू मना कर देता है। इसके बाद हाउ उसे अपने साथ बाहर लेकर चला जाता है। यहाँ पर आकर ये दोनों ड्रिंक कर रहे होते हैं और हाउ से पूछता है तुमने ऑफिस में ड्रिंक क्यों नहीं की, बाहर क्यों लेकर आ गए मुझे। वो बोलता है वो मेरा वर्किंग एरिया है, इसलिए मैं वहाँ पर ड्रिंक नहीं करता। यहाँ पर उसका फ्रेंड उसे समझाता है अब मान भी लो कि तुम उसे लाइक करते हो और तुम्हें ये बात उसे भी बता देनी चाहिए ताकि उसे भी पता चल जाए कि तुम उससे प्यार करने लगे हो। अपना पहला स्टेप क्यों नहीं ले रहे हो? अगर तुम इसी तरीके से ऑफिस में बैठे रहे तो तुम्हारा कुछ भी नहीं हो पाएगा, फिर तुम देखते रह जाओगे क्योंकि उसे भी बहुत जल्द कोई और मिल जाएगा, तुम तो बस यहीं पर अटके रह जाओगे। इस तरीके की बातें कर कर वो उसे मोटिवेट कर रहा होता है। घर पर आने के बाद वो लैपटॉप को यूज कर रहा होता है, लेकिन जब वो अपने भाई को देखता है उसे पता चलता है शिन ने एक पोस्ट किया हुआ है जहाँ पर वो अपने फ्रेंड्स को थैंक्स कह रही होती है जो कि हनीमून के लिए गई होती है। नेक्स्ट डे यू अपने फ्रेंड को बुलाकर साथ में ड्रिंक करने के लिए बोलता है। हाउ को तो यहाँ पर टेंशन होने लग जाती है, क्या मैंने कुछ गलत कर दिया है? वो बोलता है तुमने कुछ भी गलत नहीं किया, ये तो बस मैं ऐसे ही तुम्हें ड्रिंक करवा रहा हूँ। और उससे पूछता है तुम्हारी तो गर्लफ्रेंड है ना, तुमने अपनी गर्लफ्रेंड को कैसे बनाया था? क्या तुम बॉयफ्रेंड बनने वाले टिप्स मुझे भी दे सकते हो? ये सब सुनकर हाउ तो बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और बोलता है इसका मतलब अब तुम उसे मनाने की कोशिश करने वाले हो। बोलता है नहीं, मैंने ऐसा कब बोला। हाउ बोलता छोड़ो, मुझे सब मालूम है। के बाद ये लोग सर्च करते हैं कि गर्लफ्रेंड को कैसे मनाएं। यहाँ पर ढेर सारे टिप्स आ जाते हैं और ये उन टिप्स को पढ़कर इमेजिनेशन में चला जाता है। इमेजिन कर रहा होता है कि वो उसे कार में बिठाएगा, रोमांटिक तरीके से उससे बात करेगा, लेकिन कार की सीट बेल्ट लगाते वक्त उसके हाथ कांप रहे होते हैं। वो इस सीन को कट बोलता है और फिर से इमेजिन करने लग जाता है कि जब वो पूछेगी कि हम कहाँ जा रहे हैं तो मैं बोलूंगा कि तुम्हारे दिल में, तो वो बोलती है छी तुम कितने ज्यादा चिपकू हो। जिसके बाद वो फिर से कट बोल देता है यहाँ पर वो सजेस्ट करता है कि हमें बहुत ही ज्यादा प्रोफेशनल और अच्छे वे में बात करनी चाहिए। बोलने के बाद वो लास्ट ट्राई करता है और बोलता है हमारी एक ही मंजिल है और वो मंजिल है तुम्हारे दिल का रास्ता, और अब हम यहाँ से कहीं भी नहीं जाने वाले हैं। लेकिन वो बोलती है मुझे डेस्टिनेशन को बदलना है, मुझे ऐसी जगह पर जाना है जहाँ पर तुम ना हो। ये सुनने के बाद वो रोने लग जाता है और बोलता है मैं इस बार भी फेल हो गया। इसके बाद वो सोचता है मैं उसे डिनर के लिए ले जाऊंगा, वहाँ पर जो खाना उसे पसंद नहीं होगा तो सारा खाना मैं खा लूंगा। पर वो इस सीन को रोक कर बताने लग जाता है कि आपको कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए। एक बार आप रिलेशनशिप में तो आ जाते हो लेकिन उसके बाद फिर मोटे हो जाते हो कि आपको वो चीजें खानी पड़ती है जो आपकी गर्लफ्रेंड आपको बोलती है। अगर हम ऐसे ही करते रहेंगे तो शायद एक दिन हम बहुत ही ज्यादा मोटे हो जाएंगे। फिर वो ओवर थिंक करने लग जाता है कि वो कितना ज्यादा मोटा हो सकता है। इसके बाद वो उसके साथ खाने के लिए बैठ जाता है। उसे बोलता है तुम्हें स्पाइसी फूड पसंद है ना, इसलिए मैंने तुम्हारे लिए स्पाइसी फूड मंगवाया है। बोलती है अगर आप एक साथ तीन खाने अपने प्यार के लिए रखो तो उसके साथ आपको भी खाना पड़ता है और इससे उन दोनों के बीच में प्यार और भी ज्यादा बढ़ता है। ये सुनकर वो फौरन से हाँ बोल देता है, ये तो मैं खा लूंगा। लेकिन जब वो खाना शुरू करता है तो उसे पता चलता है ये तो बहुत ही ज्यादा स्पाइसी है। और अब वो इस सीन को स्टॉप करने के बाद बताता है आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना, नहीं बोलना कि आप खा सकते हो क्योंकि इससे आपकी हालत खराब हो सकती है और शायद आपका डेट भी खराब हो सकता है। इसके बाद यू अपनी इस वाली इमेजिनेशन दुनिया से भी बाहर आ जाता है और रियल लाइफ में आने के बाद हाउ को उसके घर से निकाल रहा होता है और बोलता है तुम मेरे घर पर क्यों सो रहे हो। वो बोलता है क्योंकि तुम्हारा बेड बहुत ही ज्यादा मुलायम है, इसीलिए मैं यहाँ पर सो गया और अब मुझे लगता है मैं यहाँ पर सोने के लिए आता रहूंगा। बोल रहा तुम्हें मेरे घर पर सिर्फ ये ब्लैंकेट मिलेगी, मेरे बेड के बारे में तो बिल्कुल भी मत सोचना। को दिखाया जाता है जो अपनी कैट के साथ कडल कर रही होती है और अब वो जैसे ही अपने मोबाइल को चेक करती है तो देखती है हर जगह पर ये खबर फैल चुकी होती है। ये देखकर उसे अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आता। सभी लोग बातें कर रहे होते हैं, क्या ये अपना कॉन्ट्रैक्ट इन्हीं के साथ रिन्यू करना चाहती है। ये सारे कमेंट्स पढ़ने के बाद वो दोबारा से सोने के लिए लेट जाती है। सोचती है मुझे लग रहा है मैं अभी तक उठी नहीं हूँ क्योंकि ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है। अभी उसे यूजे की भी कॉल आ जाती है। वो उसके कुछ बोलने से पहले उसे समझाती है मुझे नहीं पता उसने मेरे पोस्ट को दोबारा रीपोस्ट क्यों किया है। ये बात सुनकर यूजे को सुकून आता है और बोलता है आज काम के लिए आ जाना, प्रोजेक्ट के बारे में बात करेंगे। के बाद वो वहाँ पर पहुँच जाती है और वो वहाँ पर उसे सभी वर्कर से मिलवाने लग जाता है। सभी वर्कर उसे देखकर बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं। यूजे बोलता है अब हमारी कंपनी ऊपर जाने वाली है। वो बोलती है तुम लोगों की कंपनी यूजे की वजह से ऊपर जा रही है ना कि मेरी वजह से। उसे बोलता है ऐसा कुछ नहीं है, अब इन लोगों को तो मुझ पर कॉन्फिडेंस भी नहीं है क्योंकि मेरी पिछली दो मूवीज बिल्कुल फ्लॉप गई हैं। इधर यू घर जाने के बाद शिन के बारे में सोच रहा होता है और जब वो उसे रोकता है तो वो उससे बात भी नहीं करना चाहती थी। तभी वहाँ पर यूजे आ जाता है और वो उसके साथ चली जाती है। ये सोचकर वो ड्रिंक किए जा रहा होता है और अपने आप को बोल रहा होता है मैं पता नहीं jealous क्यों हो रहा हूँ। में ही साइड से डिंग निकल आती है और बोलती है, भाई आप किससे jealous हो रहे हो? लेकिन यू उसके मुंह को स्मेल करता है और बोलता है, तुम ड्रिंक कर कर आई हो? वो बोलती है, हाँ मैंने थोड़ी सी ड्रिंक कर ली थी, इसीलिए मैं घर पर नहीं गई, क्योंकि डैड को पता चलता तो वो बहुत ही ज्यादा गुस्सा करते, इसलिए मैं आपके पास आ गई। बोलता है, अच्छा तो तुम्हें डैड से डर लगता है लेकिन अपने भाई से डर नहीं लगता। तुम्हें कहा था ना लड़कियां ड्रिंक नहीं करती है। वो बोलती है, मैं कोई अठारह साल की बच्ची नहीं हूँ, मैं कर सकती हूँ। ये बोलकर वो अपने भाई के सामने ही ड्रिंक की बोतल पकड़ लेती है। वो बोलता है, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम अपने भाई के सामने ही ड्रिंक करने लग जाओ। तो उससे ड्रिंक की बोतल ले रहा होता है। ड्रिंक बताने लग जाती है, आज मुझे नई जॉब मिल गई है, मैं डिजाइनर बनना चाहती हूँ। बोलता है, अच्छा ऐसी बात है, चलो बताओ ये डिजाइनर क्या काम करते हैं। लेकिन वो कोई भी जवाब नहीं देती। तो उसका भाई बोलता है, ठीक है ड्रिंक मत करना, मैं सोने के लिए जा रहा हूँ। लेकिन वो अपने भाई को मैनिपुलेट कर कर बोलती है, भाई मुझे एक बात पता चली है, अगर आप कहोगे तो मैं आपको बता दूंगी, लेकिन उससे पहले आपको मुझे ये ड्रिंक देनी होगी। वो बोलता है, मुझे कोई बात नहीं जाननी है। ड्रिंक बोलती है वो बात उससे रिलेटेड है, यानी कि शिन से रिलेटेड। इसके बाद यू जल्दी से ड्रिंक बनाकर उसे दे देता है और बोलता है, जल्दी बताओ क्या बात है। बोलती है, भाई अगर मैंने आपको बात बता दी तो क्या आप मुझे डिजाइनर बनने दोगे? बोलता है, बिल्कुल भी नहीं। इसके बाद वो ड्रिंक लेने लग जाती है, लेकिन उसका भाई उसे पीछे कर देता है, पहले मुझे बात बताओ। बताती है, भाई शिन एक नया घर लेने वाली है। सीन में दिखाते हैं शिन अपने लिए एक बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में घर देख रही होती है। घर उसे पसंद आ जाता है, इसलिए वो तुरंत उस घर को खरीद लेती है। रात में शिन लेट नाइट तक काम कर रही होती है। यूजी आकर पूछता है, तुम अभी तक काम कर रही हो? वो बोलती है, जैसे ही काम कंप्लीट हो जाएगा मैं चली जाऊंगी। बोलता है, मुझे पता चला तुमने घर चेंज किया है, अगर कोई भी चीज वहाँ पर पहुँचानी होगी तो मैं किसी को भेज सकता हूँ। बोलती है, नहीं किसी भी हेल्प की जरूरत नहीं है, सब कुछ खुद कर लूंगी। उसे वहाँ से जाने लगता है तो वो उसे रोक कर पूछती है, मुझे आपसे कुछ पूछना है, अपने टाइम कंपनी के बारे में क्या सोचा है? पूछ वो बोलता है, मैं भी तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ, तुम्हारे और यू के बीच में क्या चल रहा है? अब वो तुम्हारा एक्स बॉयफ्रेंड है? बोलती है, ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने बस उसे अपना लव कन्फेस किया था और उसने मुझे रिजेक्ट कर दिया। बोलता है, अगर ऐसी बात है तो तुम कहोगी तो मैं उस कंपनी के साथ काम नहीं करूंगा। बोलती है, मुझे इस चीज से कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बेफिक्र होकर उसके साथ काम कर सकते हो, मेरा पास था और वो पास गुजर चुका है। बोलता है, शायद वो तुम्हें दोबारा सही पाना चाहता है, हो सकता है वो तुम्हें खोना नहीं चाहता। नेक्स्ट सीन में शिन अपना घर सेट कर रही होती है, तभी उसके सारे बॉक्सेस एक लड़का उठाकर लेकर आ जाता है। वो उस सामान को उसे साइड भी रखने को बोलती है। उसे पता चलता है ये लड़का और कोई नहीं यू होता है। देखकर वो बोलती है, तुम मेरे घर पर क्या कर रहे हो, फटाफट यहाँ से दफा हो जाओ। यू बोलता है, यहाँ पर मैं तुम्हारी हेल्प करवाने के लिए आया था। बोलती है, लेकिन मुझे तुम्हारी कोई हेल्प नहीं चाहिए, मैं किसी और से हेल्प ले लूंगी।
लेकिन फिर भी वो उसके घर को ठीक करने लग जाता है। शिन उसे मना कर कर पूछती है, सच बताओ तुम यहाँ पर क्यों आए हो?
वो बोलता है, मैं यहाँ पर अपने रिलेशनशिप को ठीक करने के लिए आया हूँ। ये सुनकर वो उसे कुछ भी नहीं कहती, इवन उसे घर के सारे काम करवाने लग जाती है। जब वो काम कर कर थक जाता है तो शिन से पानी मांगता है। वो बोलती है, पानी खुद ही ढूंढ लो। जिसके बाद वो पास में रखी हुई बोतल में से पानी पीने लग जाता है। शिन उसे वो बोतल छीनने के लिए आती है, पर इस चक्कर में वो उसके ऊपर गिर जाती है। बोलता है, अगर ये तुम्हारा झूठा पानी है तो मैं इसे क्यों नहीं पी सकता? ये तो मुझे तीन मिनट तक के लिए किस किया था ना, हम चीजों को शेयर कर सकते हैं। वो नोटिस करता है कि शिन के हाथ पर चोट लगी है, इसलिए वो उसके हाथ पर बर्फ लाकर लगा देता है। शिन तो उसे बस देखती रह जाती है, लेकिन फिर अपने आप को समझाती है सिर्फ दिखने में हैंडसम है और कुछ भी नहीं। उसे पूछता है क्या हो गया है। शिन बोलती है मैंने तीन मिनट नहीं बस दो मिनट के लिए किस किया था। बोलता है पर तुम इस टॉपिक पर बात क्यों कर रही हो। उसके जाने के बाद उसकी बहन वहाँ पर आ जाती है, लेकिन वो अपनी भाई की कार को वहाँ देख लेती है। पूछती है क्या मेरा भाई यहाँ पर आया हुआ था? बोलती है नहीं, तुम्हारा भाई यहाँ नहीं है। लेकिन तभी दूसरी तरफ से यू बाहर आ जाता है। जैसे ही उसे बुलाती है तो वो एकदम से शौक हो जाता है। सोच रहा होता है इन्हें तो पहले दिन ही पता लग गया कि मैं यहाँ पर रह रहा हूँ। जिसके बाद वो जल्दी से अपने घर के अंदर जाने लगता है। लेकिन डिंग दौड़ कर जाती है और पूछती है भाई आप यहाँ पर क्या कर रहे हो? बोलता है मैं तो यहाँ पर आज ही शिफ्ट हुआ हूँ। डिंग बोलती है भाई आप अपने इतने अच्छे विला को छोड़कर यहाँ पर क्यों शिफ्ट हो गए? वो बताता है क्योंकि मैं उसे लाइक करता हूँ। वो अपने भाई की आगे की लव स्टोरी भी जानना चाहती थी, लेकिन उसका भाई वहाँ से दफा होने के लिए बोल देता है ड्राइवर तुम्हारा नीचे वेट कर रहा है, जल्दी जाओ। उसके बाद वो वापस आकर शिन के दरवाजे के बाहर खड़ा होकर उसकी आवाज सुनने की कोशिश कर रहा होता है और सोचता है शायद शिन सो गई होगी, लेकिन तभी उसे आवाज आती है और उसे पता चलता है कि वो अपने कैट के साथ खेल रही है। ये सुनकर वो डोर नॉक करता है। शिन को पता होता है कि वही आया होता है, इसलिए वो दरवाजा नहीं खोलती। शिन उसे कॉल कर कर बोलता है मुझे तुमसे बात करनी है, इसलिए डोर ओपन करो। वो विंडो ओपन कर कर उससे बात कर रही होती है। वो बोलता है क्या तुम मुझसे इतनी ज्यादा नाराज हो कि दरवाजा भी नहीं खोल सकती? प्लीज डोर ओपन करो, मुझे सच में तुमसे बात करनी है। और सोच रहा होता है क्या रिलेशनशिप में आना सच में इतना ज्यादा मुश्किल होता है। ये सुनने के बाद वो उसे एक स्टोरी सुनाने लगती है। उसे बताती है मैं बचपन में बहुत ही ज्यादा बुली हुआ करती थी, किसी के भी आगे नहीं बोल पाती थी, लेकिन उसके बाद बाद में डैड ने मुझे समझाया कि जो जैसा करे उसके साथ वैसा ही करो। ऐसा बोलकर वो दरवाजा बंद कर लेती है। नेक्स्ट मॉर्निंग में दिखाया जाता है इसे ब्रेकफास्ट बनाने में बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम होती है, लेकिन ऐसे तैसे कर कर ये ब्रेकफास्ट बनाता है और उसके लिए भी पैक करता है। इसके बाद वो अपने दरवाजे के पास खड़ा होकर वेट करता है कि वो बाहर कब आएगी। वो बाहर आती है तो ये भी दरवाजे के बाहर आकर बोलता है क्या कॉन्फिडेंस है। इसके बाद ये लिफ्ट में जाती है और लिफ्ट में जाकर ये इसका वेट करती है, लेकिन ये नहीं आता। लेकिन फिर अचानक से लिफ्ट का दरवाजा खुलता है, वो उसके क्लोज आकर खड़ा हो जाता है। इसके बाद ये इसे लंच निकाल कर दे देता है और बोलता है इसे तुम खा लेना। वो बोलती है मुझे ये नहीं चाहिए, इसके लिए थैंक यू। वो बोलता है मुझे मालूम है तुमने ब्रेकफास्ट नहीं किया होगा, इसलिए ये मेरी तरफ से है। वो बोलती है पहले तो कंपनी में तुम कभी लेट नहीं हुआ करते थे। वो बोलता है मैंने तुम्हें जो भी बातें बोली थी वो सारी बातें मैं वापस लेता हूँ, तुम मेरे लायक हो। जब मैंने तुम्हें रिजेक्ट किया था ना उस टाइम पर मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा था, लेकिन अब मुझ में बुद्धि आ गई है, इसलिए उस समय पर मैंने जो भी बुरा भला कहा था उसे भूल जाओ, इसलिए अब मैं तुम्हें दोबारा से पाना चाहता हूँ। वो बोलती है शायद तुम अभी समझ नहीं रहे हो, मैं तुमसे दूर चली गई हूँ ना, और ये बात तुम्हें बर्दाश्त नहीं हुई है, इसीलिए तुम्हें ऐसा फील हो रहा है, और शायद इसीलिए तुम मुझे पाना चाहते हो, पर दिल से तुम मुझे पसंद नहीं करते हो। वो बोलता है ऐसा नहीं है, मैं तुम्हें बहुत ही ज्यादा पसंद करता हूँ। वो बोलती है अगर ऐसा है तो एक काम करो, तुम मुझसे दूर रहो, क्योंकि इसी में हम दोनों की भलाई है। नेक्स्ट डे ये सारी लड़कियां क्लब में होती है। शिन उन्हें बताती है यू वापस उसके पास आना चाहता है। उसकी फ्रेंड बोलती है अगर उसे फील हो गया है उसकी क्या गलती है तो तुम्हें उसे एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। लेकिन शिन उसकी सारी हरकतों को याद कर कर इतनी ज्यादा सैड हो जाती है कि ड्रिंक कर कर रोने लग जाती है और उसे किस करते हुए इमेजिन करने लग जाती है और फिर दोबारा से ड्रिंक कर कर रोने लग जाती है। लोगों को यहाँ पर पता चल जाता है कि वो दोनों बहुत ही ज्यादा ड्रंक है, तो वो उन लोगों को लेने के लिए आ जाते हैं। शिन यहाँ पर यू को पकड़ कर बोलती है तुम यू हो ना, तुम कभी भी मुझे समझते नहीं हो। जिसके बाद ये इसी कार में लेकर आ जाता है तो वो उसके बहुत ही ज्यादा चिपकने लग जाती है और बोलती है तुम मेरे यू हो ना। वो बोलता है नहीं मैं यू नहीं हूँ। के बाद वो शांति से बैठ जाती है और अब वो उसको उसके फ्लैट तक लेकर आ जाता है। उसे बोलता है चलो जल्दी से अपने दरवाजे का पासवर्ड लगाओ और रूम में चलो। के बाद वो पासवर्ड लगाती है और रूम में आ जाती है और वो उसे सुलाने के बाद वहाँ से जाने लगता है, लेकिन वो उसे पकड़ कर बोलती है मुझे मालूम है तुम यू हो, तुमने मुझसे झूठ बोला ना कि तुम यू नहीं हो। सुनकर वो तो बहुत ज्यादा खुश हो जाता है क्योंकि वो हर वक्त यू का ही नाम ले रही होती है। उसे अपने पास खींच कर बोलती है मेरे पास एक सीक्रेट है जो मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ, वो तुम्हें गेस करना होगा, अगर तुमने आधा बता दिया तो मैं पूरा बता दूंगी। वो बोलता है जरूर तुम्हारा सीक्रेट ये होगा कि तुम मुझे लाइक करती हो, लेकिन जानबूझकर तुम मुझे मना कर रही हो। लेकिन तब तक तो वो सो जाती है। देखकर वो उसे ब्लैंकेट से कवर कर कर वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग जैसे ही वो उठती है तो फोन में टाइम देखती है, फिर उसे यू की आवाज आती है, क्या तुम उठ गई? वो तो ये सुनकर डर जाती है, उसके घर से यू की आवाज कैसे आ सकती है। और उससे पूछती है तुम मेरे घर पर क्या कर रहे हो? उसे बोलता है अगर तुम फ्रेश हो जाओ तो खाना खाने के लिए आ जाना। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। के जाने के बाद वो अपने कपड़ों को देखती है और बोलती है इस तरह से मैं बाहर नहीं जा सकती हूँ। इतने में उसकी फ्रेंड का मैसेज आ जाता है जो उसे बता रही होती है कल रात यू ही तुम्हें घर छोड़ने के लिए गया था।
अगर तुम उठ जाओ तो मुझे बता देना। और वो जब ब्रेकफास्ट करने के लिए आती है तो वो यू को बोलती है, क्या तुम मेरे घर को अपना घर समझ रहे हो? मेरे घर में क्या कर रहे हो? निकलो यहाँ से। वो बोलता है, ऐसी बात नहीं है, तुम ब्रेकफास्ट कर लो, उसके बाद मैं यहाँ से चला जाऊंगा। जब वो ब्रेकफास्ट कर रही होती है तो वो उसकी सारी गलतफहमी को दूर कर देता है। मेरी कोई एक्स नहीं है, वो जो भी थी वो फैमिली प्रेशर की वजह से थी। फैमिली वालों का कहना था कि मैं उससे शादी कर लूँ, लेकिन मैं उसे पसंद नहीं करता था और ना ही वो मेरी गर्लफ्रेंड थी। अब सुनने के बाद शिन बोलती है, ये सारी बातें तुम मुझे क्यों बता रहे हो? बोलता है, मैं तुम्हें इसलिए बता रहा हूँ ताकि फ्यूचर में हमारे बीच में कोई भी सीक्रेट ना रहे, और अगर तुम भी मुझसे कुछ कहना चाहती हो तो कह सकती हो, क्योंकि अब मैं तुमसे कोई भी बात छुपाना नहीं चाहता। सुनकर वो वहीं पर रुक जाती है और उसे बोलती है, मुझे थोड़े टाइम में निकलना होगा, तुम भी अपने घर पर जाओ। ये सुनकर वो अपना लैपटॉप उठाकर जाने लगता है, लेकिन जाते जाते बोलता है, क्या मैं तुम्हारी मूवी में प्रोड्यूसर का काम नहीं कर सकता? क्योंकि मैं तुम्हारी इसमें हेल्प करना चाहता हूँ, क्योंकि ये तुम्हारी पहली मूवी की डेब्यू है। ये बोलती है, ये सब कुछ मेरे ऊपर नहीं है, यूजू के ऊपर है। वो बोलता है, ठीक है चलो मैं उनसे बात कर लूंगा। नेक्स्ट सीन में हुआ उसे आइडिया देता है, आपको उसके सामने बहुत ज्यादा ड्रंक होने का बहाना करना है और उसके घर में जाना है, क्योंकि जब वो आपको ड्रंक देखेगी तो वो आपको संभालने की कोशिश करेगी, क्योंकि वो आपको नशे की हालत में कहीं भी अकेला नहीं छोड़ेगी। सुनकर यू बोलता है, आइंदा से मेरे सामने ऐसी बातें मत करना। नेक्स्ट सीन में यू बहुत ज्यादा ड्रिंक पी रहा होता है। एक्चुअली में वो नशे की हालत में होने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसे नशा तो चढ़ नहीं रहा था। और वो फिर उसके घर के बाहर आता है और उसकी डोर बेल बजाता है। वो नहीं खोलती तो वो उसके घर का गलत पासवर्ड भी लगा रहा होता है ताकि वो जल्दी से दरवाजा खोल दे। तभी शिन देखने के लिए आती है कि इतनी रात को कौन दरवाजे पे है। तभी वो देखती है ये तो यू है, तो वो उसके लिए दरवाजा खोल देती है। अंदर आकर वो बोलता है, तुम मेरे घर में क्यों आ गई हो? बोलती है, ये मेरा घर है, तुम मेरे घर से बाहर निकलो। इसी वजह से उस बेचारे की कमर पर भी चोट लग जाती है। उसको उसकी फिक्र हो रही होती है, इसलिए वो उसे सोफे पर लिटा देती है और वो उसके लिए हैंगओवर ड्रिंक भी बनाकर ले आती है। वो ड्रिंक पीता है, जिसके बाद वो उसे बोलता है, अभी थोड़ा दर्द हो रहा है, मैं थोड़ी देर बाद चला जाऊंगा। वो पूछती है कहाँ दर्द हो रहा है, तो वो बताता है कमर में। जिसके बाद वो उसको मसाज करने लग जाती है, तो वो उसे देखने लग जाता है और फिर वो उसका हाथ पकड़ लेता है। ये देखकर शिन बोलती है, अगर तुम मेरा हाथ पकड़ सकते हो इसका मतलब तुम होश में हो, इतनी ज्यादा एक्टिंग क्यों कर रहे हो? बोलकर वो उसे उठा रही होती है, लेकिन वो जानबूझकर उसके कंधे पर गिर रहा होता है। तो वो उसे उठाने की कोशिश करती है, लेकिन वो उसे लेकर सोफे पर गिर जाता है। ये जब सोने की एक्टिंग कर रहा होता है तो वो उसे ब्लैंकेट देखकर खुद भी सोने के लिए चली जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब वो उठता है तो अपने सामने शी को देखता है तो दोबारा से एक्टिंग करने लग जाता है।
मैं अभी भी ठीक नहीं हुआ हूँ। बोलती है अच्छा तो तुम अभी भी ठीक नहीं हुए, ये बताओ तुम अपनी एक्टिंग कब खत्म करने वाले हो, कल या फिर परसों? ये बोलकर वो उसे धक्के देकर घर से बाहर निकालने लग जाती है। तभी दरवाजे पर डिंग भी आ जाती है और दोनों को साथ में देखकर गलत सोचने लग जाती है। शिन उसे घर में लाकर बोलती है ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा तुम सोच रही हो। नेक्स्ट मॉर्निंग जब वो उठती है तो उसे डिंग की कॉल आती है। वो उसे बोलती है जल्दी से आप फियो डॉट कॉम देखिए, देखिए भाई ने आपके लिए वहाँ पर क्या पोस्ट किया है। जैसे ही पोस्ट को देखती है तो उसे पता चलता है कि यू उसे सपोर्ट कर रहा था। उस पोस्ट को देखने के बाद यू के घर पर पहुंच जाती है। उसे बोलती है तुम मेरे लिए ये सब कुछ क्यों कर रहे हो, अपनी कंपनी को खतरे में क्यों डाल रहे हो? बोलता है तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है, ये सब कुछ मैं सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं बल्कि अपनी कंपनी के लिए भी कर रहा हूँ, क्योंकि इस प्रोजेक्ट से मुझे ही फायदा होने वाला है। मैं तुम्हारे ऊपर बहुत ही ज्यादा ट्रस्ट करता हूँ, मुझे अच्छे से यकीन है कि तुम इस चीज में जरूर सक्सेस होगी और मैं लोगों को भी बताना चाहता हूँ कि मैं तुम पर कितना ज्यादा ट्रस्ट करता हूँ और ये सब कुछ मैं तुम्हारी खुशी के लिए ही तो कर रहा हूँ ताकि तुम खुश हो जाओ और तुम्हें इतना ज्यादा प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है। बोलती है पर तुम्हारी कंपनी यू उसे शांत करा देता है और बोलता है ऐसी बात दोबारा कभी मत बोलना। नेक्स्ट सीन में इन दोनों की कंपनी का आपस में कॉन्ट्रैक्ट हो चुका था। इसके बाद डिंग उसके पास आती है और उसे बोलती है फ्यूचर वाली सिस्टर इन लो जो कि एक राइटर है और मेरा भाई जो एक प्रोड्यूसर है, मैं जो कि एक एक्टर हूँ, हमारी फैमिली कितनी ज्यादा अच्छी रहेगी ना। ये सब बात सुनकर वो तो बहुत ज्यादा खुश हो रही होती है। सारी बातें सुनकर यूसुफ बोलता है लगता है कि मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा हूँ और वो सबको इनवाइट कर देती है कि मैं सभी को ट्रीट देना चाहती हूँ और यहाँ पर वो सभी को ट्रीट देती है। वो सभी लोग बैठकर खा रहे होते हैं। शिन यू के साथ घर आता है। घर आकर शिन बोलती है मैं पहुँच गई हूँ। ये बोलकर अब डोर बंद करने लग जाती है, लेकिन यू उसे दरवाजा नहीं बंद करने दे रहा होता। आज इतनी अच्छी न्यूज मिली है तो क्या तुम मुझे तीस मिनट नहीं दे सकती हो? बोल दिया अगर मैंने तीस मिनट तुम्हें दे दिए तो उसके बाद मैं काम नहीं कर पाऊंगी और थक जाऊंगी, उसके बाद मेरी तबीयत भी खराब हो सकती है। बोलता है ठीक है तो ट्वेंटी मिनट्स दे दो, जिसके बाद वो मान जाती है और वो फटाफट से घर के अंदर आ जाता है और उसकी कैट को खाना खिलाने लग जाता है। न क्या तुम्हें पता है लोग कब प्यारे लगते हैं? तो वो पूछता है कब? वो बताती है जब लोग कैट को खाना खिलाते हैं तो ज्यादा प्यारे लगते हैं। बोलता है ठीक है मैं समझ गया। जिसके बाद वो कैट के सारे काम करने के बाद वो उसके पास ही आकर बैठ जाता है। यहाँ पर वो उसके काम को देखते हुए उसके क्लोज आने का बहाना ढूंढने लग जाता है। तभी वो बोलती है मैं तुम्हें याद दिला दूं कि तुम्हारे पास बस पाँच मिनट रह गए हैं। लेकिन फिर वो उसे बोलती है शायद मैंने तुम्हें कम टाइम दिया है, डेली के तुम मुझसे थर्टी मिनट्स ले सकते हो। एक सीन में डीन का बर्थडे होता है इसलिए वो सबको इनवाइट करती है। यहाँ पर वो बोलती है मेरे बर्थडे पर आप और भाभी दोनों ही ट्विनिंग करके आना। मैंने भाभी से उनकी ड्रेस का कलर पूछा था, लेकिन उन्होंने मुझे बताया नहीं। लेकिन आप ट्राई करना भाई कि आपको उनके कपड़ों का कलर पता चल जाए, ताकि आप उनको सरप्राइज दे सको। सुनकर यू यहाँ से चला जाता है और दोबारा से शिन के घर पर पहुँच जाता है। शिन इसके लिए दरवाजा ओपन कर देती है, लेकिन वो उसे घर के अंदर नहीं आने देती। लेकिन ये भी केट का बहाना लगाकर घर के अंदर चला आता है। इसने उसे कहा था कि ये हर रोज इसे थर्टी मिनट्स देगी। उसके बाद वो उसे कोई बहाना कर कर उसे स्टडी रूम में भेज देता है। फिर उसकी ड्रेस को ढूँढने लग जाता है। लेकिन शिन तो वहीं पर खड़ी होती है, तभी वो बहाना करता है, बिल्ली उस रूम में चली गई है, इसलिए मैं उसे ढूंढ रहा था। वो यहाँ पर एक फेरी ड्रेस देख लेता है। वो उस ड्रेस को देखकर बहुत ज्यादा खुश हो जाता है। उसके बाद वो घर जाकर तैयार होने लगता है और कोशिश करता है कि वो उसका हाथ कैसे पकड़ेगा। जब वो ड्रेस पहनकर बाहर आती है तो वो उसकी ड्रेस को देखकर हैरान हो जाता है। उसे लगा था ये तो फेरी प्रिंसेस वाली ड्रेस पहनेगी, लेकिन उसने तो पूरे ब्लैक कलर के कपड़े पहन रखे होते हैं। बोलता है तुम तो ये नहीं पहनने वाली थी। बोलती अगर सभी लोग फेरी वाले ड्रेस पहनेंगे तो अलग कैसे लगूंगी मैं। दोनों चलने लगते हैं, लेकिन तभी यू से रोककर उसकी ड्रेस की आगे की कट को पकड़ लेता है। तुम्हारे पैर कुछ ज्यादा ही नजर आ रहे हैं। कार में आने के बाद वो उससे पूछती है, क्या तुमने अपने मोम डैड को मेरे बारे में बताया है क्या? यू बोलता है उन्हें क्या बताना है। शिन बोलती है कि तुम मुझे पसंद करते हो। यू बोलता है भला मैं ये बात उन्हें क्यों बताऊंगा। उसके बाद वो उसे पार्टी में लेकर जा रहा होता है और सभी लोग उन्हें ही देखे जा रहे होते हैं। डिंग भी उन दोनों को देखने के बाद कंफ्यूज हो जाती है, आखिरकार इन दोनों का क्या चल रहा है। बाकी लोग डिंग से पूछने लग जाते हैं, तुम ही मुझे बताओ तुम्हारे भाई और शिन में क्या चल रहा है। ये लोग पार्टी के अंदर आने के बाद अलग हो जाते हैं। शिन अपने फ्रेंड के साथ चली जाती है और यू अपने कजन के साथ। यू का कजन उसे बताता है इनमें से एक लड़की तुम्हारी मोम ने तुम्हारे लिए सिलेक्ट कर रखी है जिससे तुम फ्यूचर में शादी करोगे। जैसे ही यू उन लोगों की तरफ देख रहा होता है तो वो लड़कियां भी यू की तरफ देखने लग जाती है। उसे समझ नहीं आता कि उसकी मोम ने किसे सिलेक्ट किया है। इतने में उसकी मोम वहाँ पर आ जाती है और उसे पकड़कर एक लड़की से मिलवाने लग जाती है जो कि फ्रांस से आई होती है। यहाँ पर वो एक आर्ट गैलरी चलाती है। उसके बाद वो अपनी मोम को साइड में ले जाता है और उन्हें बताता है मुझे किसी से भी नहीं मिलना है क्योंकि मैं जिस लड़की को पसंद करता हूँ उसी से शादी करूंगा। सुनकर उसकी मोम पूछती है तो बताओ वो लड़की कौन है। यू शिन के बारे में बता देता है। उसकी मोम शिन के पास जाने लगती है, लेकिन यू ने रोक कर बोलता है इतनी जल्दी भी क्या है, अभी तक उसने मुझे एक्सेप्ट नहीं किया है और ना ही वो अभी तक मेरी गर्लफ्रेंड बनी है। उसकी मोम बोलती है तुम तीस साल से ऊपर के हो गए हो, अभी तक तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड नहीं बनी है तो शादी कब होगी। और अपने बेटे का मासूम फेस देखकर बोलती है ठीक है मैं तुम दोनों के बीच में नहीं आऊंगी, तुम अपने मैटर को खुद ही सोल्व कर लो। जिसके बाद वो शिन के पास आता है और उसकी ड्रिंक लेकर बोलता है, अब तुम्हें कुछ खाना चाहिए। वो बोलती है, मैं डाइट पर हूँ। यू बोलता है, जैसी तुम हो मुझे वैसी ही अच्छी लगती हो, ये सब करने की जरूरत नहीं है। पार्टी से ये लोग अपने घर पर आ जाते हैं। कपड़े चेंज करने के बाद यू दोबारा से शिन के घर पर आ जाता है। बोलती है, अगर मेरे घर पर आ ही गए हो तो मेरे साथ मिलकर काम ही करवा दो। यू काम करने के लिए वहाँ पर बैठ जाता है, लेकिन शिन टेडी बियर को बीच में रख देती है ये दोनों क्लोज ना आ सके। यू पूछता है, क्या मुझे ऐसे काम करना पड़ेगा? शिन बोलती, हाँ, मुझे ऐसे किसी को देखकर राइटिंग के लिए नए नए आइडिया आ जाते हैं। और उसे वहाँ से जाने के लिए बोल देती है। यू मना कर देता है, मैं बिजनेस ट्रिप पर जाने वाला हूँ, इसलिए उससे पहले तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना चाहता हूँ। नेक्स्ट सीन में वो बिजनेस ट्रिप पर चला जाता है और शिन अपने पेरेंट्स से बात कर रही होती है। उसके मॉम डैड उसे बोल रहे होते हैं, अब तुम्हें डेट के बारे में भी सोचना चाहिए। शिन मना कर देती है, लेकिन उसके मॉम डैड बोलते हैं, हमने टिकट बुक करा ली है, हम तुम्हारे घर पर आ रहे हैं। सीन में उसके पेरेंट्स उसके घर पर आ जाते हैं। शिन पूछती है, आप लोग वापस कब जाओगे? उसकी मॉम बोलती है, अभी तो आए हैं और तुम जाने की बातें कर रही हो। सीन में न्यूज में दिखाया जाता है कि वो किसी को कॉन्ग्रेचुलेशन करने के लिए वहाँ पर गया होता है। ये देखकर शिन को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है। ये वहाँ पर बिजनेस ट्रिप पर गया है या फिर लड़कियों को कॉन्ग्रेचुलेशन करने। ये तो मुझे बोल रहा था किसी काम के लिए जा रहा है, पर वहाँ पर जाकर ये इंजॉय कर रहा है। उसके मॉम डैड भी उसे टीवी पर देख लेते हैं और बोलते हैं, ये तो शिन का बॉस है ना, उसे हमारी बेटी पसंद करती थी, लेकिन उसने हमारी बेटी का दिल तोड़ दिया। नेक्स्ट सीन में यू वापस आ जाता है और उसी टाइम पर शिन के पेरेंट्स भी वहाँ पर आ रहे होते हैं, जिन्हें यू देख लेता है और वो वहीं पर खड़ा हो जाता है। और ये भी और ये भी जब यू को देखते हैं तो पहचान लेते हैं। ये लोग कुछ बोलने ही वाले होते हैं, तभी वो अंदर से बाहर आ जाती है और इन दोनों को अंदर ले जाती है। अंदर जाने के बाद इसकी मोम डैड पूछते हैं कि वो तो तुम्हारा बॉस है ना, तो वो तुम्हारे सामने वाले घर में क्यों रह रहा है और तुमने तो उसे रिजेक्ट किया था ना। शीन बात बदलने की कोशिश करती है, लेकिन उसके डैड उसे बिठाकर अच्छे से पूछने लग जाते हैं और उसकी मोम भी ब्लाइंड डेट्स के लिए लड़की दिखा रही होती है। वो बोलती है, मोम मुझे किसी से भी नहीं मिलना है। उसकी फैमिली उसे डेटिंग के लिए फोर्स करती है तो वो मान जाती है। उसी तरफ यू इसे बहुत ज्यादा मिस कर रहा होता है, लेकिन शिन उसके कॉल मैसेज का कोई भी जवाब नहीं दे रही होती। ये उसे उस न्यूज की वजह से गलतफहमी हो गई थी। सीन में यू को भी पता चल जाता है कि शिन ब्लाइंड डेट पर गई है। ये सुनकर उसके तो होश ही उड़ जाते हैं। के बाद वो शिन को मैसेज कर कर पूछता है, क्या तुम ब्लाइंड डेट पर गई हो? लेकिन फिर भी वो उसके मैसेज का रिप्लाई नहीं करती और ब्लाइंड डेट पर वो अपने ब्लाइंड डेट से मिलती है। थोड़ी बहुत बातचीत करने के बाद वो वापस से अपने घर आ जाती है। वो गेट नॉक कर रही होती है, तभी वहाँ पर यू आ जाता है और उसे बोलता है, तुम ब्लाइंड डेट पर गई थी ना? क्या वो लड़का मुझसे ज्यादा हैंडसम था और तुम मेरे होते हुए डेट पर कैसे जा सकती हो? लेकिन उसे ऐसे देखकर बहुत ही ज्यादा ब्लश कर रही होती है और पूछती है, तुम चाहते क्या हो? जब मैंने तुम्हें अपना लव कन्फेस किया तुमने तो मना कर दिया था ना, जब मैं तुम्हें डेट कर रही हूँ तो प्रॉब्लम हो रही है। उसे बोलता है, तुम चाहे जो मर्जी करो पर डेट पर मत जाओ। फिर उसके मोम डैड आ जाते हैं और वो उसे बाहर निकाल देती है। नेक्स्ट सीन में वो लिफ्ट में होती है और लिफ्ट से नीचे उतर रही होती है। तभी वहाँ पर यू आ जाता है और उसे फोर्सफुली किस करने लग जाता है। अगर तुम मुझसे गुस्सा हो तो तुम मुझे मार सकती हो और काट भी सकती हो। और वो उसे अपना हाथ देता है काटने के लिए। के बाद वो उसे जोरदार काट लेती है और ऐसा हाथ काटती है कि उसके हाथ से ब्लीडिंग होने लग जाती है। नेक्स्ट सीन में यू अपने कलीग्स के साथ लंच कर रहा होता है। जब वो लोग उसके हाथ को नोटिस करते हैं तो उसके बारे में उल्टी सीधी बातें करने लग जाते हैं। उसके बाद जब वो अपने असिस्टेंट से आकर पूछता है तो उसे पता चलता है जब आप बिजनेस ट्रिप के लिए बाहर गए थे, आपने बिजनेस मीटिंग की थी, उसे और आपको लेकर मीडिया में अलग अलग र्यूमर फैल रहे हैं। मीडिया वाले मिर्च मसाला लगाकर डेटिंग र्यूमर बताकर फैला रहे हैं। इसी वजह से सभी लोगों को लगता है आप मीटिंग के बहाने डेट पर गए थे। जाने के बाद यू को भी समझ में आ जाता है कि शिन उससे किस लिए गुस्सा है। दूसरी तरफ शिन और उसकी फ्रेंड को दिखाया जाता है। उसकी शॉप में एक कस्टमर आती है। वो बोलती है मुझे कुछ डिजाइनर कपड़े देखने हैं। फ्रेंड उसकी हेल्प करने लग जाती है तो वो बोलती है मैं खुद देख लूंगी, आपकी हेल्प की जरूरत नहीं है। बाद वो सारे ड्रेस की फोटोज लेने लग जाती है। लेकिन शिन की फ्रेंड उसे अपने फोन के कैमरे से देख लेती है। वो उसे मना करती है, मैम यहाँ पर फोटो लेना अलाउ नहीं है। लेकिन वो लेडी तो बदतमीजी करने लग जाती है, मैं अपनी फ्रेंड के लिए ड्रेस लेना चाहती हूँ, यहाँ पर आ नहीं सकती है इसलिए मैं उसे पिक भेज रही हूँ। वो बोलती है मैम आप इस तरीके से पिक नहीं ले सकती, जिसे ड्रेस लेनी है वो खुद आकर ले जाए। शिन उसे बोलती है अगर आप सच में यहाँ पर ड्रेस लेने आई हैं तो यहाँ पर से आपको कुछ ना कुछ परचेसिंग करनी होगी। इसके बाद वो वहाँ से एक कपड़ा परचेस कर कर चली जाती है। शिन अपने फ्रेंड से पूछती है तुम्हें कैसे पता चला कि वो फ्रॉड है? वो बताती है कि यहाँ पर ऐसे फ्रॉड लोग आते रहते हैं ताकि उन्हें मेरे डिजाइन के बारे में पता चल सके। नेक्स्ट सीन में शिन टीना डेट पर गई होती है। आज वो अपने डेट को कुछ बताने वाली होती है, लेकिन वो उसे खाने के लिए कुछ ऑर्डर करने के लिए कहता है। तभी शिन को किसी का कॉल आ जाता है। वो कॉल उठाती है। यू उसे बोलता है तुम वहाँ पर दोबारा क्यों गई? उसके बाद वो फोन कट कर देती है और अपने ब्लाइंड डेट को बताती है मैं किसी और को लाइक करती हूँ। बोलता है मुझे पहले से मालूम है कि आप किसी और को पसंद करती हैं, मेरी बेवकूफी देखो, ये बात मालूम होने के बाद भी मैं आपको डेट पर लेकर आया हूँ। ऐसे आप चिंता मत कीजिए, ये हमारी लास्ट डेट है, इसके बाद हम दोबारा कभी नहीं मिलने वाले। अभी वहाँ पर यू आ जाता है और उस बंदे से हाथ मिलाता है और अपने आप को उससे इंट्रोड्यूस करवाता है। इवन यू तो उसका हाथ ही नहीं छोड़ता और बोलने लग जाता है शिन देखो जरा, तुमने इतनी जोर से मुझे दांत से काटा है कि अभी तक लाल है। शिन बोलती है क्या ये सारी बातें तुम्हें यहीं पर करनी थी? वापस आने के बाद यू से पूछता है क्या तुम मुझे पसंद करती हो? बोलती है मैं तो तुम्हें लाइक करती हूँ पर तुमने तो मुझे रिजेक्ट कर दिया था ना। तुम सोच भी नहीं सकते उस समय मेरा दिल कितना ज्यादा टूट गया था, मैं कितना ज्यादा एम्बेरसमेंट फील कर रही थी। मैं तो बस तुम्हारा नाम सुनकर ही खुश हो जाती थी।
इवन तुम्हें देखकर एक्साइटमेंट से पागल हो जाती थी, लेकिन जब तुमने मेरे प्रपोजल को मना कर दिया तो मुझे बहुत ही ज्यादा बुरा लगा। ये सारी बातें सुनकर यू को तो बहुत ही ज्यादा बुरा लग रहा होता है। रिजेक्ट करना मेरी लाइफ की सबसे बड़ी भूल थी। उसे पूछता है चलो बताओ कि अब तुम मुझे कितने घंटे देने वाली हो, यानी कि हम कितनी देर तक टाइम स्पेंड कर सकते हैं। जिसके बाद वो दरवाजा खोलकर अंदर चली जाती है, यानी कि वो चाहती थी कि वो घर के अंदर आए। यहाँ पर वो उसकी केट के साथ टाइम स्पेंड करता है। नेक्स्ट सीन में यूशिन को बेड पर लिटा लेता है और उसे अपना लव कन्फेस करने लग जाता है। बोलती है मुझे नहीं मालूम था तुम इतने ज्यादा चिपकू हो। ये सुनते ही यू तो शिन को किस कर लेता है और यहाँ पर उन दोनों का रोमांस स्टार्ट हो जाता है। सीन में यू की मॉम शिन को यू के बचपन की फोटोज दिखाती है। लेकिन जब ये बात यू को पता चलती है तो वो अपनी मॉम से पूछने लग जाता है कि आपने कौन कौन सी फोटो दिखाई है। कि मॉम बोलती है घबराना बंद करो, वो तुम्हारी गर्लफ्रेंड है ना, अगर उसने तुम्हारे बचपन की तस्वीर देख भी ली तो क्या प्रॉब्लम है। यहाँ पर उसकी मोम के हाथ में वॉकी टॉकी होता है, जिस वजह से उन लोगों के बीच में हो रही बात कंपनी में सभी लोगों को पता चल जाती है। सभी लोगों को पता चल जाता है कि यू और शिन अब रिलेशनशिप में हैं। सीन में यू और शिन जब कंपनी के अंदर आते हैं तो सभी लोग उनका तालियों से स्वागत करने लग जाते हैं और उसे ढेर सारी ब्लेसिंग देते हैं। सीन में शिन यू को अपने मोम डैड से मिलाने के लिए लेकर आ जाती है। कि मोम यू को देखकर बोलने लग जाती है मैंने कोई खाना नहीं बनाया है, तुम लोग बिना बताए क्यों आते हो। ये लोग माफी मांगने लग जाते हैं, हमें माफ कर दीजिए, हम बिना बताए आ गए। लेकिन वो उनकी बातों को इग्नोर कर कर चली जाती है। एक्चुअली में शिन के मॉम डैड उससे काफी ज्यादा नाराज थे क्योंकि वो नहीं चाहते थे उनकी बेटी किसी ऐसे लड़के से शादी कर जिसने उसे रिजेक्ट कर दिया हो। लेकिन फिर भी उसके डैड बोलते हैं अच्छा ठीक है चलो आ जाओ अंदर। उसके बाद शिन के डैड यू से पूछते हैं बताओ तुम मेरी बेटी को पसंद क्यों करते हो। जिसके बाद यू अपने घुटनों के बल बैठकर शिन को बोलता है मैं सिर्फ इससे प्यार नहीं करता बल्कि मैं इसे अपनी पूरी जिंदगी देना चाहता हूँ। ये सब सुनकर शिन तो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है, इवन उसकी आंखों से आंसू भी आ जाते हैं। नेक्स्ट सीन में शिन यू से पूछती है क्या तुम फर्स्ट साइट लव में यकीन करते हो? वो बोलता है अगर तुम कहोगी तो कर लूंगा। शिन बताती है जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था तभी मुझे तुमसे प्यार हो गया था, मैं बस सही टाइम का वेट कर रही थी। इसके बाद वो बोलता है मैं भी तुम्हें कुछ दिखाना चाहता हूँ। वो उसे फायरवर्क दिखाता है जो कि उसी ने अरेंजमेंट कराया था। सीन में वो उसे बोलता है मैं तुम्हारे मोम डैड से मिल लिया तो अब तुम मेरे मोम डैड से कब मिलोगी। लेकिन जब ये इसके घर इसकी मोम से मिलने के लिए आती है तो ये और उसकी मॉम बहुत ही ज्यादा ड्रंक हो जाते हैं। इसके बाद वो उसे घर पर उठा कर लेकर आ जाता है और ये इसके साथ रोमांस करने की कोशिश करती है, लेकिन वो उसे रोकते हुए बोलता है अभी सही टाइम नहीं है, अब तुम होश में आ जाओगी तो हम सोचेंगे। वो उसे बेड पर लिटा कर यहाँ से चला जाता है।
नेक्स्ट सीन में दोनों फैमिली की मीटिंग होती है जहाँ पर डिसाइड होता है अगले समर में इन दोनों की शादी करा दी जाएगी। तब तक हमें शादी की सारी तैयारियां कर लेनी चाहिए। उसके बाद यू शिन को एक एग्रीमेंट देता है और उस एग्रीमेंट पर लिखा होता है, अगर मैं फ्यूचर में कभी भी तुम्हें चीट करता हूँ तो मेरी सारी प्रॉपर्टी और बिजनेस की मालकिन तुम बन जाओगी और जिसके बाद तुम मुझे आसानी से डिवोर्स भी दे सकती हो। ये एग्रीमेंट देखने के बाद कुछ लोग तो डर जाते हैं, लेकिन उसकी मोम बोलती है, मैं जानती हूँ मेरा बेटा ही ज्यादा लॉयल है, वो उसे प्रूव करने के लिए कुछ भी करेगा। इसी में ये दोनों अपना मैरिज सर्टिफिकेट लेने के लिए जाते हैं। यहाँ पर शिन अपने सोशल मीडिया पर अपनी शादी के बारे में पोस्ट करती है। नेक्स्ट सीन में ये सभी लोग यहीं पर नाइट स्टैंड करने वाले होते हैं, लेकिन ये बोलता है कोई जरूरत नहीं है, सब लोग अपने अपने घर जाओ। ये पूछती है तुमने ऐसा क्यों किया? वो बोलता है मैंने इतने टाइम तक सब्र किया और अब मुझसे सब्र नहीं हो रहा, और ऊपर से ये लोग बीच में कबाब में हड्डी बन रहे हैं। नेक्स्ट सीन में शीन वेडिंग ड्रेस पहन रही होती है और यू उसे देखता ही रह जाता है। वो उसे पूछती है मैं प्यारी लग रही हूँ ना, तो वो हाँ बोल देता है। पूछती है ये ड्रेस ज्यादा प्यारी लग रही है या फिर मैं? वो बोलता है ड्रेस को पहनने वाली लड़की ज्यादा प्यारी लग रही है। इसके बाद ये दोनों फोटो शूट कराते हैं और ये इसे हग करती है और यहीं पर इस लव स्टोरी की डी एंडिंग हो जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारांगे बाय बाय।